लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल Rai Shumari के साथ जरूर जुड़ें, उसे सब्सक्राइब कर लें, पास ही लगे बेल आइकन के इस बटन को भी दबा दें। उत्तराखंड में एक आंदोलन हुआ था, चिपको आंदोलन, जिसने देश ही नहीं बल्कि दुनिया भर में प्रकृति के प्रति लोगों को जागरूक किया। ये आंदोलन इसलिए हुआ था ताकि पेड़ बचें, ताकि कटान ना हो, ताकि लोग विस्थापित ना हो। लेकिन विडंबना देखिए, ये आंदोलन चलाने वाली गौरा देवी के गांव का ही आज विस्थापन हो रहा है। विस्थापन का दर्द अपने आप में बड़ा है, लेकिन उससे भी बड़ा दर्द है कि विस्थापन के लिए यानी पुनर्वास के लिए जगह का ना मिलना। पहले तो खूब अर्जी डाली गई कि किसी बड़े हादसे के मुहाने पर खड़े इस गांव को सरकार विस्थापित करे, और आखिरकार सुनवाई के बाद जब विस्थापित करने का आदेश आया तो जिस जगह पर पुनर्वास कर रैणी गांव को बसाना था, उस जगह के लोगों ने ही इस बात पर आपत्ति जता दी। दरअसल पुनर्वास के लिए प्रशासन की ओर से सुम्भाई में भूमि चयनित कर दी गई, लेकिन सुम्भाई गांव के ग्रामीणों ने इस पर आपत्ति जताई। ग्रामीणों ने कहा कि सुभाई गांव में पुनर्वास करने पर यहां चारा पत्ती और ईंधन की समस्या हो जाएगी। गांव वालों का कहना है कि पहले से ही गांव वालों के पास जल जंगल जमीन का क्षेत्रफल कम है। पहले ही ये गांव दो गांव को पुनर्वास के लिए जगह दे चुका है और अब तीसरे गांव के पुनर्वास की गुंजाइश यहां पर नहीं है, क्योंकि ऐसा होने से जनसंख्या बढ़ेगी और जनसंख्या बढ़ने से चारा पत्ती, ईंधन और लोगों के व्यवसाय में काफी दिक्कतें पेश आएंगी। सुभाई गांव के लोगों ने साफ कर दिया है कि अगर उनके विरोध के बावजूद जबरन यहां रैणी गांव का पुनर्वास कर इसे बसाया गया तो वो अगले साल होने वाले चुनाव का बहिष्कार करेंगे।
से मांग करते हैं कि रैणी गांव को पुनः स्थापन किया जाए, लेकिन सुबाही गांव में ही किया जाए, इसका हम विरोध करते हैं। यहाँ पे पहले से ही दो गांव को पुनः स्थापन दे चुका है यह गांव, और अब और जनसंख्या न नहीं बढ़ाना चाहते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे अगर जनसंख्या बढ़ती है तो चारा और ईंधन के लिए और लोगों के व्यवसाय के लिए बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि पहले से ही यहाँ पे घनी आबादी है। अगर सरकार इस पे अड़ी रहती है कि सुबाही गांव में रैणी गांव को बसाया जाए तो हम इसका समर्थन बिल्कुल भी नहीं करते हैं, और हो सकता है तो चुनाव का बहिष्कार भी करेंगे दो हज़ार बाईस का।
Bureau report, Rai Shumari. Latest updates के लिए आप हमारे चैनल Rai Shumari के साथ जरूर जुड़ें, उसे सब्सक्राइब कर लें, पास ही लगे बेल आइकन के इस बटन को भी दबा दें।